Hey guys what's up, कैसे हो? I hope सभी बढ़िया होंगे। Welcome back to my channel GY Editz. आज तुम्हारे भाई पिक्सार्ट से black and white dark tone effect photo editing का tutorial लेके आ चुका है। अगर यार अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक कर दो एंड कमेंट करके ये ज़रूर बताना आपको वीडियो एंड फोटो एडिटिंग कैसी लगी। एंड इंस्टाग्राम पर भी यार अभी तक फॉलो नहीं तो फॉलो कर लो। एंड अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब एंड बेल आइकन दबाना मत भूलेगा ताकि जो भी हमारी न्यू वीडियो है उसका नोटिफिकेशन आपको जल्दी मिल जाए। एंड जितने भी हम बैकग्राउंड है PNG इस वीडियो में यूज़ करेंगे उन सभी का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप जाके डाउनलोड कर सकते हो। चलो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले आपको ये बैकग्राउंड ले लेना है। बैकग्राउंड लेने के बाद ऐड फोटो में जाना है एंड फिर आपको यहाँ से अपना मॉडल PNG ले लेना है। इसका मैंने यार पहले से ही बैकग्राउंड रिमूव कर रखा है, इसके ऊपर भी मैंने वीडियो बना रखी है, उसका भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप जाके देख सकते हो कैसे बैकग्राउंड इरेज किया है। इसको करने के बाद फिर आपको ऐड फोटो में फिर से जाना है एंड फिर आपको यहाँ पे रिंग लाइट PNG ले लेना है। ये मैंने खुद ही यार मतलब PNG create किया है, बनाया है। एंड फिर इसको यहाँ पे कर लेता हूँ मैं अच्छे तरीके से सेट। सेट करने के बाद फिर आपको यहाँ से ऐड फोटो सॉरी यहाँ से जाना है। अब अब हमारे यार सभी PNG use use हो चुके हैं। अब आपको यहाँ से एफ एक्स इफेक्ट में जाना है एंड फिर आपको यहाँ से चूज़ कर लेना है एफ एक्स में जाके and black and white filter choose कर लेना है यहाँ से एफ एक्स इफेक्ट, ये रहा हमारा ब्लैक एंड वाइट। एंड फिर आपको यहाँ से कर देना है राइट क्लिक। राइट क्लिक करने के बाद फिर से आपको एफ एक्स इफेक्ट में ही जाना है एंड फिर आपको यहाँ पे ब्लर ऑप्शन चूज़ करना है and focal zoom blur choose कर लेना है एंड फिर इरेजर टूल्स में जाना है एंड आपको बीच बीच में से हल्का हल्का इसको कर लेना है इरेज। इरेज करने के बाद हमारे साइड से यार ब्लर हो जाएगा एंड बीच में से आपको क्लियरली दिखेगा एंड मस्त भी फोटो लगेगी। इसको करने के बाद फिर आपको यहाँ से टूल्स में जाना है एंड फिर आपको यहाँ पे कॉन्ट्रास्ट को कर देना हाई एंड क्लैरिटी को भी थोड़ा सा बढ़ा देना एंड फिर कर देना राइट क्लिक। राइट क्लिक करने के बाद अब हम जाएंगे ड्रा टूल्स में एंड इमेज को कर लेना है सेव। यार थोड़ा सा पिक्सार्ट में प्रॉब्लम आ रहा था तो ऐसी पिक दिख रही है अभी हमारी। हम लाइटरूम ऐप को ओपन करेंगे ना, वहाँ पे ऐड करेंगे इसको तो हमारी जैसे हमारी पिक्सार्ट डैशबोर्ड में दिख रही थी ना वैसे ही आपको पिक दिखेगी। इसमें थोड़ी सी यार प्रॉब्लम आ रही थी। पहले मैं फ़ोटो को ऐड कर लेता हूँ। ये रही हमारी फ़ोटो। इसको ऐड करने के बाद आप देखो हमारी वैसे ही पिक दिख रही है जैसे मैंने बोला था। इसको करने के बाद फिर आपको यहाँ पे कॉन्ट्रास्ट को थोड़ा सा माइनस में कर देना है, हाईलाइट को माइनस में कर देना है एंड वाइट्स को भी आपको माइनस में कर देना है, ब्लैक्स को भी माइनस में कर देना है, माइनस सिक्सटीन। एंड फिर आपको यहाँ पे क्लैरिटी को थोड़ा सा बढ़ा देना है एंड टेक्सचर को माइनस में कर देना है एंड फिर आपको डीएज को थोड़ा सा माइनस में कर देना, माइनस टू। एंड फिर आपको लास्ट पॉइंट शार्पनिंग को 96 एंड नॉइज रिडक्शन को 68। इन सभी को करने के बाद अब हमारे पिक देखो यार कितनी मस्त लग रही है, ब्लैक एंड वाइट इफेक्ट देखो डार्क Dark tone effect देखो कितना अच्छा लग रहा है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट करना मत भूलेगा। एंड इंस्टाग्राम पर भी यार फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर लो। Thank you so much for watching this video.
Searching for a longer day. People feeling like the light has just come.